Evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों आज कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक थी दोस्तों, और उस कैबिनेट की बैठक से नवनियुक्त बयालीस हजार शिक्षकों के लिए एक अच्छी खबरें निकल करके सामने आई है दोस्तों। ये यूँ है कि अब वेतन संरक्षण का लाभ दिया जाएगा, ठीक है। और ये वेतन संरक्षण का लाभ दोस्तों सिर्फ और सिर्फ जो नवनियुक्त शिक्षक है उन्हीं को दिया जाएगा दोस्तों। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि ये जो नियम है वो 2020 के बाद जो भी शिक्षक बने हैं उन लोगों पे उन लोगों पे लागू होता है दोस्तों। 2020 से पहले जो शिक्षक बन चुके हैं उन लोगों पे ये लागू नहीं होता है, इसलिए इसका सीधा संबंध सिक्स फेज में चयनित बयालीस हज़ार नवनियुक्त शिक्षकों से है दोस्तों। उन्हें सेवा निरंतरता का लाभ दिया जाएगा, वेतन संरक्षण मिलेगा दोस्तों। सेवा निरंतरता का लाभ देते हुए वेतन संरक्षण, इसका मतलब है कि जब आप अपर ग्रेड में प्रमोट होकर के जाइएगा तो आपको जो अभी यहाँ पे दो साल आप प्रोबेशन पीरियड जो आप झेल रहे हैं दोस्तों, ये प्रोबेशन पीरियड फिर से आपको झेलने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। डायरेक्ट वहाँ पे आपको ग्रेड पे दिया जाएगा। आप यहाँ पे जहाँ पे छोड़ करके जाइएगा उसके ठीक आगे वहाँ पे आपका स्टार्ट होगा, सीधा सीधा मतलब यही है दोस्तों। हालांकि इस संबंध में प्रेस नोट अपर मुख्य सचिव के के पाठक सर की तरफ से जारी किया गया है दोस्तों। हम लोग इसको भी देखते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है दोस्तों विस्तार से। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. दोस्तों ये प्रेस नोट है दोस्तों, ये प्रेस नोट है पंचायती राज एवं नगर निकाय संस्थानों के अंतर्गत प्रारंभिक शिक्षकों को माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षा के पद पर बिहार जिला परिषद माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय सेवा नियुक्ति प्रोन्नति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2020 एवं बिहार नगर निकाय माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय सेवा नियुक्ति प्रोन्नति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2020 के प्रवृत्त होने की तिथि अर्थात 20 अगस्त 2020 के उपरांत नियुक्त होने पर सेवा निरंतरता, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सेवा निरंतरता का लाभ मात्र वेतन संरक्षण की स्वीकृति के संबंध है, मतलब वेतन संरक्षण आपको दिया जाएगा इस संबंध में दोस्तों, जिनकी भी नियुक्ति 20 अगस्त 2020 के बाद में हुआ है। वर्तमान नियोजन इकाई अथवा किसी अन्य नियोजन इकाई में तदनुरूप उच्च कोटि के पद पर नियोजन होने की स्थिति में सेवा निरंतरता का लाभ देते हुए वेतन संरक्षण का लाभ उक्त नियमावली के प्रवृत्त होने की तिथि अर्थात 20 अगस्त 2020 के उपरांत नियुक्त होने वाले शिक्षकों को ही दिया जाएगा दोस्तों। मतलब स्पष्ट यहाँ पे लिख दिया है, यदि आप उच्च कोटि से जाते हैं, बेसिक ग्रेड से आप स्नातक ग्रेड में जाते हैं दोस्तों, तो आपको वैसी स्थिति में सेवा निरंतरता का लाभ देते हुए वेतन संरक्षण का लाभ आपको दिया जाएगा। और जो नियमावली थी दोस्तों वो 20 आठ 2020 से स्टार्ट हुई थी, तो इसी नियमावली के उपरांत, तो इस नियमावली के उपरांत दोस्तों छठा चरण में नियुक्ति हुई है बयालीस हज़ार शिक्षकों का दोस्तों, तो इनको सीधा लाभ मिलेगा। आप बेसिक ग्रेड में हैं और स्नातक ग्रेड में आप जा रहे हैं दोस्तों, तो आपको सेवा निरंतरता का लाभ अब दिया जाएगा, इसमें किसी भी तरह का कोई समस्या नहीं होगा।
सेवा निरंतरता साफ साफ है, सेवा निरंतरता के साथ साथ आपको वेतन संरक्षण, सेवा निरंतरता का लाभ देते हुए वेतन संरक्षण का लाभ आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों ये बड़ी खबरें हैं नवनियुक्त शिक्षकों के लिए, बयालीस हज़ार शिक्षकों के लिए जो आज की कैबिनेट से निकल करके सामने आई है दोस्तों। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप SUN 7H के साथ बने रहें, धन्यवाद।